मॉर्निंग। बड़े प्यारे प्यारे क्वेश्चन दिए थे पिछले वीडियो में हमने आपको, और आपने अच्छा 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 आंसर भी, बहुत प्यारा प्यारा आंसर भी लिखा है। हालांकि बहुत लोग नहीं लिखते हो, लेकिन इतना तो मान के चलते हैं कि आपको नॉलेज तो हो ही रहा है। भले बहुत लोग लिखने का प्रयास करते हैं फिर भी नहीं लिख पाते हैं, ठीक है, लेकिन कोशिश करिए लिखने की। अगर अपने अंदर सुधार चाहते हैं और बेस्ट होना चाहते हैं तो लिखने की कोशिश करिए। फिर भी जो लोग नहीं लिख पा रहे हैं, फिर भी अगर वो वीडियो बराबर देख रहे हैं तो उनके अंदर सुधार तो हो ही रहा होगा, नॉलेज तो मिल ही रहा होगा। इतना तो आप अपने अपने से मान के ही चल रहे हो, नॉलेज मिल ही रहा है। तो आज का चलो हम क्वेश्चन आपको सॉल्व करवा देते हैं यहाँ से, उसके बाद कुछ कमेंट में आपको चेक करवा देते हैं जिन्होंने बेस्ट लिखा है, क्योंकि पिछली बार भी कुछ लोगों ने बहुत बेस्ट लिखा था, दिल खुश हो गया था। तो आज भी देखते हैं कौन कौन लोग दिल खुश कर रहे हैं। और आज ये शायद दसवां वीडियो हो, तो हमने कहा था दस वीडियो के बाद एक टॉपर की गिनती की जाएगी। तो मुझे कल थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, तो कल मैं मैं थोड़ा सा एनालिसिस करूँगा और किसका किसका अभी तक का बेस्ट कमेंट आया है, तो कल अनाउंस भी हो सकता हो जाए, हो सकता हो जाए, ठीक है। <laughs> तो पहले हम आज का क्वेश्चन आपको बता देते हैं आंसर, उसके बाद एनालिसिस कर लेते हैं, फिर आज का प्यारा प्यारा क्वेश्चन दे देते हैं, उसका आंसर जरूर राइटिंग करिएगा, ठीक है। तो चलिए पहले पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन बहुत क्वेश्चन बहुत सरल था, बहुत टफ नहीं था और बहुत अच्छा था कि पिन कोड प्रणाली की शुरुआत क्यों हुई, क्यों हुई होगी पिन कोड प्रणाली की शुरुआत। दरअसल पिन कोड प्रणाली की शुरुआत इसलिए की गई थी ताकि जो पत्र है ना सही जगह पहुंच सके। सही, दरअसल पहले लोग राइटिंग तो पढ़े लिखे नहीं ज़्यादा होते थे और राइटिंग बड़ी अजीब से, मतलब कि लोग डॉक्टरों को देख देख कर ऐसे ऐसे राइटिंग में लिख देते थे, अजीब सा ऐसे लिख देते थे घसीट कर। तो क्या होता था, लोग समझ नहीं पाते थे, जाना होता था बम्बई चला जाता था, अहमदाबाद, <laughs> ठीक है, तो सही जगह पर लेटर नहीं पहुँचता था। तो इस पर बहुत सारे गाने भी बने, मैं आपको एक गाना दिखाता हूँ।
डाकिया डाक लाया, डाकिया डाक लाया, खुशी का पयाम कहीं कहीं दर्दनाक।
यहाँ से तो आपको पता चल रहा है कि डाकिया डाकिया डाक लाया है। थोड़ा आगे देखते हैं।
चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले।
और यहाँ से तो लग रहा है जैसे पिन कोड ही नहीं था उनके पास, चिट्ठी नहीं पहुँच पाई। यहाँ पर देखिए चिट्ठी आ चुकी है, क्योंकि यहाँ से पिन कोड मिल चुका है। चलिए सुनिए इसके बारे में। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को पिन कोड प्रणाली की शुरुआत हुई थी। ज़रूरत इसलिए था क्योंकि लोग अक्सर मतलब लिख तो देते थे, एकदम एग्जैक्ट जगह पर पहुंच नहीं पाता था पत्र, तो इसके लिए पिन कोड प्रणाली शुरुआत की गई और इसके लिए एक निश्चित रीजन बनाया गया। दरअसल पिन कोड प्रणाली में कुल छः अंक होते हैं, जैसे कि लिखा रहे four five six zero zero one, कितने अंक हैं? दो दो चार छः, छः अंक होते हैं। और इसमें से ये छः अंक को अलग-अलग क्षेत्रों, मतलब अलग-अलग अंकों को अलग-अलग तरीके से बांटा गया। जैसे कि जो पहला अंक है, जो ये पहला अंक है, जैसे कि इसमें जो चार है, इसकी बात कर रहा हूँ, तो जो चार है ना, क्षेत्र को बताता है। क्षेत्र मतलब कि कहाँ जाएगा, उत्तरी क्षेत्र में जाएगा, दक्षिणी क्षेत्र में जाएगा, पूर्वी क्षेत्र में जाएगा। जैसे मैं समझाता हूँ आपको, देख रहे हैं ये जो भारत है ना कई क्षेत्रों में बटा है। तो ऊपर वाले भाग जैसे जम्मू कश्मीर हुआ, हिमाचल प्रदेश, इधर के क्षेत्र का जो पिन कोड होता है ना एक से शुरू होता है। इधर आ जाएंगे उत्तर प्रदेश, बिहार के आसपास का क्षेत्र ना, हरियाणा, इधर के जो उत्तर प्रदेश जो बॉर्डर क्षेत्र लगे हुए हैं, इधर का पिन कोड दो से शुरू होता है। जैसे कि आप इधर के क्षेत्र का अगर देखेंगे बादशाहपुर हुआ या फिर इधर जौनपुर का पिन कोड शुरू होता है बाईस बाईस जीरो दो करके ऐसे होता है, मतलब दो से शुरू होता है। तो अगर इधर जाएंगे गुजरात की तरफ जाएंगे, इधर का पिन कोड तीन से शुरू होता है। नीचे जाएंगे कर्नाटक की तरफ चार से, महाराष्ट्र कर्नाटक के आसपास, तमिलनाडु के पास पाँच छः से, इधर पश्चिम बंगाल की तरफ सात से शुरू होता था। ये पहला जो होता था ये रीजन को दिखाता था और क्षेत्र को दिखाता था। दूसरा उप क्षेत्र, उससे छोटे क्षेत्र को दिखाता था। दूसरा अंक मतलब जैसे कि छः अंक का होता था, चार पाँच छः जीरो जीरो वन ऐसे होता था। तो पहला अंक क्षेत्र को दिखाता था, दूसरा अंक उप क्षेत्र को दिखाता था, और जो तीसरा अंक होता था, तीसरा अंक जिले को दिखाता था। जैसे ये तीसरा अंक जिले को बताता था किस जिले का है, और बाकी जो तीन अंक बचते थे उस जिले में कितने पिन कोड, सॉरी कितने पोस्ट ऑफिस हैं उनकी संख्या के हिसाब से वो होता था। ठीक है, तो इस हिसाब से पिन कोड प्रणाली शुरू की है। तो एग्जैक्ट जगह पर पत्र पहुंच जाता था। जबकि पिन कोड प्रणाली जब नहीं था ना तो पत्र जाता तो था उस क्षेत्र में, लेकिन भटक जाता था, सही जगह पे नहीं पहुंचता था। पिन कोड प्रणाली केवल अपने ही देश में नहीं अपनाई गई है, इसके पहले मतलब बहुत लोगों ने अपनाया। जैसे सिंगापुर ने 1950 में अपनाया था, अर्जेंटीना उन्नीस सौ अट्ठावन में, अमेरिका ने उन्नीस सौ तिरसठ में, स्विट्जरलैंड उन्नीस सौ चौंसठ में, यूनाइटेड किंगडम उन्नीस सौ चौहत्तर में। तो लगभग 160 देश पिन कोड प्रणाली का यूज करते हैं, तो सही भी है। और आज धीरे धीरे तो लग रहा है जब से मोबाइल आया, व्हाट्सअप आया, तब से तो पिन कोड जैसे पत्र भेजना लोगों ने बंद ही कर दिया था। तो एकदम से लग रहा था कि पिन कोड का कोई उपयोग नहीं, पत्र का कोई उपयोग नहीं है। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि अभी जब से ई कॉमर्स कंपनियां हैं, जो लोग ऑनलाइन बुकिंग कर देते हैं, तो वो पिन कोड होना चाहिए तभी तो घर पे पहुंचेगा ना। तो जब से ई कॉमर्स लोग ऑनलाइन सामान बुक करने लगे, फिर से पिन कोड की ज़रूरत बढ़ गई है। बात क्लियर है ना? तो कुछ समझ में आया? <laughs> कुछ तो समझे होंगे। तो मैंने तो यहाँ कुछ लिखने को कहा नहीं, तो बस यही पूछा था कि कब शुरू हुई थी, तो आपको सन लिखना था, उसके बारे में थोड़ा सा अगर लिख सकते थे तो लिखे होते, थोड़ा बेहतर जानकारी हो जाती। और ये शुरुआत हुई, और इसके जो जिस समय शुरू हुई थी तो उन्नीस सौ बहत्तर में शुरू हुई थी। उन्नीस सौ बहत्तर में प्रधानमंत्री कौन थे पता है आपको? इंदिरा गांधी थी। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। चलिए डीडीटी के बारे में पूछा था क्या है, तो डीडीटी के बारे में बहुत लोगों ने अच्छे अच्छे आंसर दिए हैं। डीडीटी एक ऐसी दवा है जिसके बारे में, अच्छा मैं बताता हूँ आपको एक मिनट। डीडीटी एक कीटनाशक दवा है जिसकी खोज 1950 के आसपास हुई थी, और ये कीटनाशक के रूप में उपयोग होता था, मच्छर को मारने के लिए उपयोग होता था, क्योंकि मलेरिया बहुत ज़्यादा फैलता था। एक बात तो है, जब मलेरिया जिस जैसे कि साल भर में अगर 30 से 40 लाख लोग मलेरिया से मर रहे हैं ना, डीडीटी के आने के बाद लगभग वो 2 लाख संख्या रह गई, मतलब 20 से 25 गुना लोग बच गए मलेरिया के मौत से। तो बहुत कारगर साबित हुई, लेकिन इतनी खतरनाक ये दवा है कि डीडीटी जब मतलब कि कहीं छिड़काव हो जाता है ना, किसी पत्ती पे पड़ जाती है ना, तो जो जीव खाता है उसको ना, तो उसके बॉडी में वो स्टोर हो जाता है, फिर उस जीव को जो खाएगा उसके बॉडी में स्टोर हो जाएगा, फिर उस जीव को जो खाएगा उसके बॉडी में स्टोर हो जाएगा, ऐसे पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ते बढ़ते मनुष्यों तक पहुंच जाता है। जैसे कि अगर किसी पत्ती पे आपने छिड़क दिया डीडीटी, तो जैसे डीडीटी पे टिड्डा ढेर सारे बैठे रहते हैं, टिड्डा तो पत्तियाँ खाते हैं। अब क्या हुआ कि इस पत्ती को टिड्डा ने खाया, अब टिड्डे को किसने खा लिया? मेढक ने खा लिया। मेढक को किसने खा लिया? सांप ने खा लिया। सांप को किसने खा लिया? बाज ने खा लिया। बाज को किसने खा लिया? मनुष्य ने खा लिया। तो एक टिड्डा अपने जीवन में कम से कम दस, पंद्रह, बीस पत्तियाँ तो खा ही जाएगा, ढेर सारी डीडीटी खाएगा। एक मेढक अपने जीवन में कम से कम सैकड़ों टिड्डा खा जाता होगा, ढेर ढेर सारा डीडीटी उसके शरीर में चला गया। एक सांप अपने जीवन में तो पच्चीस, तीस मेढक तो खा ही जाता होगा, तो ढेर सारा डीडीटी इसमें चला गया। एक बाज अपने जीवन में चार, दस, पंद्रह सांप तो खा ही जाता होगा, तो ढेर सारा डीडीटी यहाँ चला गया। और एक मनुष्य दो चार क्या दस बीस बाज तो खा ही जाता, पक्षियाँ तो खा ही जाता होगा। तो सब अंतिम में डीडीटी का आकर कहाँ स्टोर होता है? मनुष्य के शरीर में। और ये जानते हो दिमागी रूप से अपंग बना देता है, दिमागी रूप से आदमी को विकृत कर देता है, पागल बना देता है। बहुत खतरनाक दवा है डीडीटी। और दूसरी बात, ये ख़त्म नहीं होता, जहाँ छिड़काव कर दिया वहीं पड़ा रहेगा, बहुत सालों तक पड़ा रहेगा। तो बड़ी खतरनाक दवा है। इसी के बारे में पूछे थे क्या है, तो क्वेश्चन यहाँ से आता है, क्या जैव निम्नीकरण में आता है कि अनिम्नीकरण में? निम्नीकरण वो होता है जो समय के साथ पिघल कर, सड़ कर, गल कर ख़त्म हो जाए, उसे निम्नीकरण कहते हैं। और अनिम्नीकरण उसे कहते हैं जो कि समय के साथ सड़े गले ना, हमेशा वैसे पड़ा रहे। जैसे शीशा देखते हो ना, ज़मीन के अंदर पड़ा रहेगा, दस साल बाद खोदोगे तो ऐसे मिलेगा आपको शीशा। शीशा अनियमित है, प्लास्टिक अनिम्नीकरण में, डीडीटी भी अनिम्नीकरण में आता है। पेपर में बहुत पूछा जाता है, ध्यान रखना। इसके बारे में बहुत बहुत अच्छा अच्छा आंसर लोगों ने लिखा है, तभी मैच कराते हैं आपको। एक क्वेश्चन और दिया था हमने कि अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाए, एक मिनट, एक क्वेश्चन और दिया था मैंने कि अगर अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाए तो उसे अपने मनपसंद वकील से सलाह लेने की आज़ादी होगी और उसे गिरफ्तार करने का कारण बताना होगा और उसे 24 घंटे के अंदर न्यायालय में उपस्थित कराना होगा। तो किस संविधान में, किस अनुच्छेद में ये बात बोली गई है कि इतनी आज़ादी उसे मिलना चाहिए, इतना अधिकार उसे मिलना चाहिए? तो आपको ये बताना था और बहुत सरल क्वेश्चन था। तो अगर आप संविधान का आर्टिकल आर्टिकल 22 पढ़ेंगे तो आपको स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत संविधान का आर्टिकल 22 में बोला गया है, अगर आप किसी को गिरफ्तार करते हैं तो आपको गिरफ्तारी का कारण बताना पड़ेगा, उसे मनपसंद वकील से सलाह लेने की आज़ादी दोगे और उसे 24 घंटे के अंदर आने जाने का समय छोड़कर नज़दीकी न्यायालय आप उपस्थित कराओगे। ठीक है, तो अनुच्छेद 22 में था। तो कई बच्चों ने इसका भी अच्छा आंसर दिया है, तो कुछ लोगों ने एकदम सटीक आंसर लिखा है। चलिए एनालिसिस करते हैं कितना बेस्ट आंसर किसका है और देखते हैं सबसे बेस्ट आंसर किसने लिखा है। उसके बाद आज का क्वेश्चन देते हैं, उसके बाद आप उसे कल लिखिएगा, कल नहीं लिखिएगा आज ही लिखिएगा, ठीक है, जल्दी लिखा करें क्योंकि आप बहुत सारे बच्चे लास्ट में आंसर लिखते हैं और फिर पूछते हैं पूछते हैं सर हमारा कमेंट शामिल क्यों नहीं किया गया। लास्ट में लिखेंगे तो नहीं मिल पाता है, शुरू में ही लिख दिया करें, जब आप सुना करें ना तभी लिख दिया करें। दूसरी बात, जो लोग नहीं लिख रहे हैं थोड़ा हल्का ही लिखे, कम ही लिखें, लेकिन लिखे ज़रूर। लिखने की आदत डालें तभी आपके अंदर अच्छी मतलब अच्छा विकास होगा आपकी बुद्धि का और, और अच्छा सोच पाएंगे। इसलिए लिखना शुरू करें, दो ही चार शब्द लिखें लेकिन लिखना शुरू करें।
चलिए फिर कमेंट देख लेते हैं। पिछले वीडियो में वंदना जी का आंसर बहुत बेस्ट था, तो इस वीडियो में पहले उनका ही कमेंट शामिल कर रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन का आंसर इन्होंने दिया है कि पिन कोड प्रणाली की शुरुआत पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। यह प्रणाली संचार मंत्रालय के पूर्व सचिव श्री रामकिशोर भीकाजी वेलांकर की देन है, ठीक है। इसके, इसके द्वारा क्या किया गया था कि डाक विभाग के कार्य को सुचारू रूप से संचालित होता है। यही चीज़ हमने भी समझाया था, तो यही इन्होंने सटीकता से लिखा है, तो बेस्ट आंसर सही माना जाएगा ये। दूसरा डीडीटी के बारे में उन्होंने लिखा है डीडीटी एक ऐसा रसायन है जो जैविक रूप से नष्ट नहीं किया जा सकता। मैंने भी बताया जैव अनियमीकरण में आता है। खाद्य श्रृंखला में डीडीटी का सांद्रण प्रथम श्रेणी स्तर पर कम और उच्च श्रेणी स्तर पर ज़्यादा होता है। प्रथम श्रेणी स्तर मतलब कि जैसे टिड्डा में, टिड्डा में कम होता है, लेकिन उच्च श्रेणी स्तर मतलब जब मनुष्य खाता था ज़्यादा हो जाता था, वही चीज़ है। ये डिफाइन करके मतलब एकदम शॉर्टकट में बहुत अच्छे सटीकता में लिखा गया है, तो ज़्यादा होता है। और ये सामान्यतः जीवों के वसा एवं ऊतकों को जमा होते रहते हैं, तो ये यह एक कीटनाशक है, ये भी बताए थे, तो नुकसानदेह है, ठीक है। तो थोड़ा सा और लिखे होते कि नुकसानदेह, फिर भी ठीक है, आंसर सही है ये। और ये देखिए अभी इसका एनालिसिस कराया था कि संविधान का अनुच्छेद में बाईस में मनमानी गिरफ्तारी नज़रबंदी से संरक्षण का वर्णन है, तो ये सही है। तो आज का इनका तीनों आंसर बेस्ट माना जाएगा, तीनों सही है, कंप्लीट सही है। दूसरा आंसर हम सिकंदर जी का लेते हैं। हमने पिछले वीडियो में बताया था कि इनका कमेंट आया था, लेकिन ले नहीं, मतलब वो शामिल नहीं हो पाया था। अच्छा लिखते हैं ये। पिनकोड प्रणाली की शुरुआत पंद्रह अगस्त, सोलह अगस्त लिखा होगा कहीं, तो पंद्रह अगस्त ही है, उन्नीस सौ बहत्तर किया गया था, जिसका पूरा नाम है postal index number. Pin code की शुरुआत डाक विभाग द्वारा किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य सटीकता के, मुख्य उद्देश्य किसी स्थान की सटीकता का पता करना, एकदम नज़दीक एकदम सही जगह पर पहुंच जाती है। यही तो मैंने भी समझाया था अभी। इससे पहले कोई डाक भेजा जाता तो इधर उधर चला जाता था, सही लिखा इन्होंने। तो पिन कोड प्रणाली की शुरुआत की गई, सही। देखो ये वाला आंसर इनका कितना अच्छा है। डीडीटी, डीडीटी एक कीटनाशी है जिसका पूरा नाम ये लिखा है इन्होंने। और इन्होंने कहा कि अठारह सौ चौहत्तर में जॉ-, जॉडलर ने इसका, इसके बारे में बताया था। और ये लाभ हानि दोनों होता है। लाभ ये है कि हमारे फसलों को कीटों से बचाता है, सही है। मलेरिया फैलाने वाले इन्फ्लुएंजा मच्छरों को मारने से बचाता है, ई टी सी, बहुत सारी चीज़ें सही है। और इसका पाचन तेज़ी से नहीं होता, इसलिए यह जमा हो जाता है, तो ये नुकसान में आ जाएगा। और आगे इन्होंने लिखा कि इसके निरंतर उपयोग से जनन तंत्र प्रभावित होता है तथा फसलों में हम डालते हैं और पानी के बहाव के साथ ये नदियों और अन्य जगहों पर चला जाता है। बहुत सी मछलियाँ इसमें निर्दोष प्राणी भी मारे जाते हैं। कितना अच्छा लिखा है इन्होंने। यही बताते हैं ना, जैसे आप लिख पा रहे हो, थोड़ा सा आप लिख पा रहे हो, नहीं सुधार पा रहे हो, जो और लोग अच्छा लिखते हैं उससे आप सुधार सकते हो अपने को। ऐसे ही सुधार करते हैं ना लोग दूसरे का देख कर कि जो हमसे अच्छा लिख रहे हैं कैसे लिख रहे हैं, हम उनसे अच्छा कैसे लिख पाएंगे। तो जब हम देखेंगे, समझेंगे, सोचेंगे, कुछ लिखना करेंगे, तब तो बेस्ट आंसर हो पाएगा ना। तीसरा का इन्होंने लिखा है आर्टिकल बाईस, ठीक है। थोड़ा सा और लिख देते हैं कि आर्टिकल बाईस में क्या थोड़ा और बेस्ट हो जाता, ठीक है। तो कंपेयर करेंगे दोनों को, तो वंदना जी का और इनका, तो सिकंदर जी का तो लगभग बराबर में ही आ जाएगा। दोनों ने अपनी अपनी जगह बेस्ट लिखा है। सिकंदर जी को थोड़ा सा इसमें एक दो लाइन और डालना था तो ज़्यादा बेस्ट हो जाता। हाँ, आप लोगों को एक छोटा सा सुझाव यहाँ देना चाहते हैं कि आप कोशिश करें कि शब्द कम उपयोग करें और ज़्यादा से ज़्यादा बात कहने की कोशिश करें। कम शब्दों में ज़्यादा बात कहने की कोशिश करें, वो ज़्यादा प्रभाव डालता है और वो ज़्यादा इफेक्ट दिखाता है। कम बोलकर बहुत बड़ी बात जो कह देते हैं ना, वो थोड़ा महान टाइप के होते हैं ना, समझते हो आप। तो कोशिश किया करें शब्द कम लिखें और बात ज़्यादा कह दें, तो वो आंसर ज़्यादा बेस्ट होगा। आगे से ध्यान रखें आप, ठीक है। इसमें आपको टाइपिंग भी कम करनी पड़ेगी और कम शब्दों में ज़्यादा बात कहने की कोशिश करें, ऐसे शब्द यूज करें जिसमें थोड़ा सा लिखने पर ज़्यादा बात अपने आप समझ में आ जाए। आदित्य मिश्रा ने भी वही लिखा है कि पिन कोड प्रणाली की शुरुआत उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी, वही जो नाम है उन्होंने किया था। उसके बाद उन्होंने कहा कि इससे क्या होता था, कभी-कभी एक ही इलाके का नाम, कई इलाकों का नाम एक जैसा हो जाता था, तो पत्र एक ज-, एक इलाके की जगह दूसरे इलाके में चला जाता था, क्योंकि एग्जैक्ट जगह पर नहीं पहुंच पाता था। जो चीज़ हमने समझाया था वही चीज़ इन्होंने कहा है, तो ये आंसर सही है। इन्होंने यहाँ तो लिखा सही है, कीटनाशक है सही है, ये जो लिखा ये बात थोड़ी थोड़ी पूरी तरह सही नहीं है। कीटनाशक डीडीटी ग्रीन हाउस गैसों को छोड़ता है, ये बात गलत है, पूरी तरह सही नहीं है, ध्यान रखिएगा, ऐसी बातें मत लिखा करें, <laughs> मतलब ये सही नहीं है, गलत हो जाएगा कहीं भी लिखोगे आप, थोड़ा ध्यान रखें। वो कौन सा ग्रीन हाउस गैस छोड़ेगा, वो खुद ही नुकसान कर रहा है, बॉडी में जा रहा है ना, गैस क्यों छोड़ेगा वो, तो ध्यान रखें इसको। और हाँ, वाटर पोल्यूशन कर सकता है, ये बात सही है, तो ये सही है, थोड़ा सा इसमें ये डिस्टर्बेंस था, बाकी ये आंसर सही है, दूसरा भी और पहला भी। तीसरा है कि मौलिक अधिकार के अनुच्छेद बीस में नहीं है, बाईस में है, यहाँ थोड़ा गड़बड़ है, थोड़ा ध्यान रख के लिखा करें, और एग्जाम में आ जाएगा अगर ऐसे लिख दोगे तो कैसे काम चलेगा, ठीक है। और कमियां बता रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आगे से लिखना बंद कर दें, ठीक है, ध्यान करें, सुधारें, आगे से और बेस्ट लिखने की कोशिश करें ताकि आपका आंसर पहले पढ़ा जाए। जयप्रकाश साहब ने क्या लिखा है देख लीजिए, पिन कोड प्रणाली की शुरुआत उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी, इसके द्वारा सही जगह पहुंचाया जाएगा, इसमें मदद मिलती है, ये सही है, छः अंकों का होता है, ये भी सही है। इन्होंने डीडीटी के बारे में जो लिखा है थोड़ा सा और लिखते तो और बेहतर हो जाता। ये ढेर सारा डिटेल जो इधर वाला दे रहे हैं किसी काम का नहीं। डीडीटी क्या है तो आपने पूरा नाम लिखा, ये सही था। कब खोज हुई मान लो ये लिख दिया, ये भी सही था। एक फ़ायदा एक नुकसान बता देते या फिर कोई नुकसान बता देते, कोई फ़ायदा दिखा देते तब भी सही था, वहीं तक सही था। ये इतना एक्स्ट्रा आ गया, इसको कोई मतलब नहीं है। इधर जो पूछा जाए वही बताएंगे ना, तो ज़्यादा नंबर अच्छे आंसर माना जाता है, ठीक है। कहीं भी अगर आप लिखें तो आपसे जो पूछा जाए वही आंसर राइटिंग करिएगा तो ज़्यादा अच्छा आंसर माना जाएगा आपसे। तीसरे का आंसर इन्होंने जो लिखा है वो है आर्टिकल बाईस, सही है, ये थोड़ा सा और लिखते थे इसमें क्या है तो और बेस्ट माना जाता था, माना जा सकता है, ठीक है। तो फिर भी आप लोग शुरुआत किए हो, सुधार तो धीरे धीरे हो ही जाएगा और आगे चलकर बहुत बेस्ट हो जाएगा। सचिन जी ने आंसर लिखा है कि सर ये तो बहुत कठिन काम है, ठीक है, फिर भी कठिन कठिनाई से तो इंसान लड़ता है, जानवर थोड़ी है, जानवर भागते हैं कठिनाई से ना, इंसान तो कठिनाई से ही लड़के आगे बढ़ता है। तो अच्छी बात है, जितनी जितनी कठिनाई झेलोगे उतने मजबूत बनोगे। इन्होंने पहले का आंसर दिया है कि पिन कोड के उन्नीस सौ बहत्तर में शुरुआत हुई, सामान्यतः छः अंकों का होता है, इन्होंने अपना पिन कोड भी दे दिया है। और इनका कह रहे हैं कि इसका उद्देश्य होता है कि डाक विभाग द्वारा भेजी गई वस्तु को गंतव्य तक पहुंच सके, सही गंतव्य तक पहुंच सके। सही आंसर मान सकते हैं, अच्छा है। सचिन सर ने ये दूसरा आंसर जो लिखा है थोड़ा बहका बहका लग रहा है, सही आंसर नहीं बता पा रहे हैं, तो कोशिश करें कि जो पूछा जाए आप वही बताइए, इसमें कुछ समझ नहीं आ रहा आप क्या बताना चाहते हैं। बहुत लंबा चौड़ा लिख दिए हैं आप, बहुत लंबा चौड़ा नहीं लिखना है, सटीकता में बस जो पूछा गया उसी का आंसर आपको राइट कर देना है बस, और कुछ नहीं करना है। इन्होंने डीडीटी के बारे में लिखा है कि ये एक विशेष रूप से मलेरिया मच्छर मारने के लिए होता था, मुख्य रूप से कीटनाशक के रूप में उपयोग होता था, जल प्रदूषण का कारण भी है। ये जीवों, अगर जीव से गलती से खा लेते तो उनके पेट में रहता था, नष्ट नहीं होता था। सभी चीज़ें सही लिखा है इन्होंने, तो ये आंसर बेस्ट माना जाएगा इनका। साक्षी गुप्ता ने केवल एक आंसर दिया है, पह-, तीसरे का अनुच्छेद बत्तीस में कहा गया है, बत्तीस में कहाँ कहा गया है साक्षी जी, थोड़ा ध्यान रखिए, बत्तीस में रिट है, रिट के तहत बंदी प्रत्यक्षीकरण है, ठीक है। बाकी जो कहा गया है वो बाईस में है, दस वापस आइए।
मुस्कान शेख ने क्या लिखा है? पिन कोड पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को शुरू हुआ था, सही जगह पहुंचाने के लिए छह अंकों का होता है, ये पहला आंसर सही है। <clears throat> दूसरा आंसर लिखा है इन्होंने डीडीटी के बारे में, खतरनाक मेडिसिन है, पशु पक्षी के द्वारा इंसानों तक पहुंचता है, वही चीज़ समझाया जो हमने बताया था, तो सही है। इस दूसरा आंसर भी सही है, लेकिन बहुत और अच्छे से तरीके से लिखा जा सकता था, और थोड़ा सुधार करिए मुस्कान जी। ये आंसर इनका तीसरा सही, गिरफ्तार व्यक्ति को नज़रबंदी संरक्षण है अनुच्छेद 22 में, ये आंसर सही है। कई लोगों ने केवल 22 लिख के छोड़ा था, थोड़ा सा मुस्कान जी से सीखिए आप, इतना लिखिए तो ज़्यादा बेस्ट माना जाता। ठीक है, अब देखो बार बार कहने पर कुछ लोग नए नए लोग शुरू किए, बहुत अच्छी बात है कि आप शुरुआत तो किए कम से कम। जैसे रेशमा पाल ने लिखा है आंसर तीसरे का आर्टिकल 22, एक लाइन लिख के छोड़ दिया, ठीक है। अगली बार जब आंसर पूछा जाए तो कुछ एक दो लाइन और लिख देंगे तो थोड़ा आंसर बड़ा हो जाएगा और आपका आंसर बेस्ट होने लगा। तीसरे का इन्होंने पहले का आंसर लिखा उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है, थोड़ा सा और लिख देते, सब लोग लिख रहे थे, थोड़ा आंसर आपका बेस्ट और हो जाता। ठीक है, ये आनंद पटेल का एक क्वेश्चन आंसर आया, देख लीजिए, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर शुरू हुआ था सही जगह पहुंचाने के लिए, तो ये सही है। और दूसरा था कि ये कीटनाशक है जो एक उपभोक्ता से दूसरे उपभोक्ता में स्थानांतरित होता रहता है, जिससे जीव नष्ट हो सकते हैं, तो ठीक है, ये भी आंसर ठीक है। ठीक है, आनंद जी शुरुआत किए हैं और बेस्ट लिख रहे हैं, ठीक है, और भी सुधार किया जा सकता था। इन्होंने तीसरे का भी आंसर दिया है और वही लिखा है आर्टिकल बाईस, जैसे सब लोगों ने लिखा है कि आर्टिकल बाईस में है, थोड़ा और लिख देते ज़्यादा बेहतर था, फिर भी सही है। दीपिका जी ने भी वही आंसर डाला है जो सब लोगों ने लिखा है। पिन कोड की शुरुआत पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को हुई थी और ये pin code postal election number है, ये जो नम, नंबरिंग के तहत है, मतलब इसके द्वारा सही जगह पर चीज़ों को भेजने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, तो सही है आंसर। दूसरा है कि डीडीटी एक कीटनाशक के रूप में उपयोग किया जाता है, लेकिन ये ग्रीन हाउस क्यों बार बार लिखा जा रहा है ये मेरे समझ में नहीं आ रहा है। ग्रीन हाउस के लिए नहीं था ये, एक एक जीव से दूसरे जीव में स्थानांतरित होता है, ख़त्म नहीं होता, अनियमितीकरण में ये सब लिखना चाहिए था। तो ये आंसर बहुत बेस्ट नहीं माना जाएगा दीपिका जी आपका। ऐसे ही किसी आदेश मिश्रा का भी था, आदेश मिश्रा का भी था ऐसे, तो उनका भी ऐसा बेस्ट नहीं माना जाएगा। तीसरा अनुच्छेद बत्तीस नहीं है, दस वापस आइए, बाईस में था। कहाँ आप लोग हो, थोड़ा मेहनत से पढ़िए और अच्छे से पढ़िए, सुधारिए अपने आप को, ठीक है। कमी बता रहे थे ऐसा ना कि आंसर राइटिंग बंद कर दें, आगे से और बेहतर लिखने की कोशिश करिए और इतना बेहतर लिखिए कि किसी वीडियो में आप टॉप पर रहिए। सोनम मौर्य ने भी वही लिखा, उन्नीस सौ बहत्तर में छः नंबर का डिजिट हमारे पूरा पोस्टल सिस्टम निर्भर करता है, इसी सही जगह पर उसे डिलीवरी किया जा सके वस्तु को सही। इधर देखिए दूसरा डीडीटी का पूरा नाम इन्होंने लिखा है, सही है, पर्यावरण के लिए नुकसानदेह है, लेकिन ग्रीन हाउस गैस के लिए उतना विशेष जिम्मेदार नहीं है। ग्रीन हाउस के लिए तो सी ओ टू ज़्यादा जिम्मेदार है और ये जीवों के शरीर में स्थित होता है, दूषित होता रहता है, तो ये सही है, ठीक है। तीसरा देखते हैं, तीसरे का आंसर बंदी प्रत्यक्षीकरण हैबियस कार्पस से ज़्यादा सटीक आंसर होता है अनुच्छेद बाईस, वो ज़्यादा है। पांच प्रकार के रिट के तहत रिट के बारे में नहीं पूछा था मैंने, हमने अनुच्छेद पूछा था, आप क्वेश्चन ध्यान से नहीं सुने। रिट तो जारी ही होता है, लेकिन ज़्यादा सटीक आंसर अनुच्छेद बाईस होता, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये भी यूज किया जा सकता है, लेकिन ज़्यादा सटीक आंसर इसका अनुच्छेद बाईस होगा।
आज हमने कोशिश की है सबका क्वेश्चन का आंसर दिखाने का, ताकि आप लोग समझ सको और बच्चे प्रयास में लगे हुए हैं और अच्छा लिख रहे हैं, ठीक है। तो आज का क्वेश्चन दे देते हैं और अगली बार और बेस्ट लिख के कोशिश करिएगा, ठीक है। अगर आज के क्वेश्चन का कंपेयर करें तो सिकंदर जी का और वंदना जी का आंसर बेस्ट माना जाएगा, और लोग भी अच्छा लिख रहे हैं, लेकिन और कोशिश करिए कम से कम इनके जैसा या फिर इनसे भी बेस्ट लिखने की कोशिश करिए। आप थोड़ा सा पीछे करके वीडियो रिवाइज करके देखिएगा उन लोगों ने कैसा लिखा है, वीडियो पॉज करके सुनिए, देखिएगा, थोड़ा अपने खुद से पढ़िएगा तो आपके अंदर भी वो बुद्धि डेवलप होगी और एक दिन ऐसे ही आप सबसे आगे निकल जाओगे। लेकिन कोशिश करोगे ना, कोशिश करने वालों को कभी हार नहीं होती है। कोशिश करने से ही इंसान बहुत आगे निकल जाता है। जो थोड़ी थोड़ी गलतियों से आपका आंसर पीछे रह जाता है ना, कोशिश करते रहेंगे तो आगे आ जाएगा। चलिए आज का क्वेश्चन सुनिए और अच्छा आंसर लिख के दिखाइएगा नेक्स्ट वाले में। आज का क्वेश्चन का पहला ही क्वेश्चन ऐसा है जो आपके नंबर को उठा सकता है, मतलब आपके कमेंटों में बेस्ट आपको ला सकता है। क्या पहली बारिश में भीगना चाहिए? देखते नहीं हो, पहले बारिश हुई नहीं कि दोनों हाथ फैलाए लोग सर ऊपर किए एकदम से, मतलब मूवियों में देखते हैं ना, मूवियों में हीरो हीरोइन ऐसे भीगते रहते हैं तो वही देख देख के सीखे रहते हैं। बारिश हुई ही नहीं कि भीगना शुरू कर देते हैं। तो क्या पहली बारिश में भीगना चाहिए? हाँ तो क्यों और नहीं तो क्यों, एक ही का तर्क देना है। या तो अगर हाँ का दे रहे हो तो हाँ का ही तर्क देना है कि क्यों भीगना चाहिए, अगर नहीं का तर्क दे रहे हो नहीं भीगना चाहिए तो क्यों नहीं भीगना चाहिए, इसका तर्क देना है, ठीक है। एक ही तर्क देना है कि पहली बारिश में भीगना चाहिए कि नहीं, ठीक है। और पहली बारिश वाला तो गाना भी खूब सुने होंगे, ठीक है। तो इसका आंसर बताइएगा हमको। चलिए अगला क्वेश्चन ध्यान सुनिए, थोड़ा सा कठिन है, ध्यान सुनेगा तभी आंसर आ सकता है। भारत में वो कौन से कानून बनाए गए जिसके द्वारा, अभी हमने कल क्वेश्चन क्या दिया था कि कोई भी व्यक्ति अगर गिरफ्तार किया जाता है तो उसे अपने मनपसंद वकील से सलाह लेने की आज़ादी है, उसे 24 घंटे के अंदर न्यायालय पहुंचने की आज़ादी है और उसे गिरफ्तारी का कारण भी बताना पड़ेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन था। हम ये पूछ रहे हैं कि वो कौन से कानून बनाए गए जिसमें से ये कोई भी आपको सुविधा नहीं मिलेगी, ना तो आपको बताया जाएगा कि आपको गिरफ्तार क्यों कर रहे हैं, दूसरा ना तो मतलब चाहे तो बता सकते हैं, नहीं तो नहीं बताएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, और ना तो आपको न्यायालय ले जाएंगे तुरंत, और ना ही आपको वकील करने की आज़ादी है। तो वो कौन से कानून है जिसके तहत गिरफ्तार करने पर ये कोई भी आज़ादी आपको नहीं मिलने वाली, उन कानूनों का नाम बताना है, ठीक है। उन कानूनों को नाम बताना है, प्लस ये भी बताना है सटीक एक एक लाइन में लिखना, कानून का नाम और कब आया था कानून, ठीक है, बस यही लिखना है। चलिए नेक्स्ट पर, बहुत बड़ा इतिहास मत लिखा करो, वो जो पूछा हमारा क्वेश्चन ध्यान सुना करो, उससे अगर एक लाइन में आंसर आ जाए तो एक लाइन लिखा करो, बस वही आपका बेस्ट है। बहुत पुरानी बात है, लोग क्या करते थे कि प्रधानमंत्री बने नहीं कि अपने दादा परदादा अपने जीजा साली साले जितने हैं सबको मंत्री बना के बैठ जाते थे। तो किस प्रधानमंत्री के समय में पंद्रह प्रतिशत का नियम आया? पंद्रह प्रतिशत का नियम मतलब कि जितनी भी संख्या है लोकसभा की, जितनी संख्या है उसके पंद्रह परसेंट से ज़्यादा लोग मंत्री नहीं बनेंगे, उससे कम ही बने, मतलब उससे कम बन सकते हैं या फिर उतना बन सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा लोग, उसके उस संख्या के पंद्रह परसेंट से ज़्यादा लोग मंत्री नहीं बन सकते हैं। तो यह जो पंद्रह परसेंट का नियम आया है किस प्रधानमंत्री के समय में आया है, ये बताना है आपको, ठीक है। तो पहला आंसर आपको उसमें लिखने की आज़ादी है, थोड़ा बेस्ट लिख सकते हो, इसमें तो केवल वन लाइनर में है कि आंसर लिखना है दूसरे तीसरे में, ठीक है। तो यहाँ तीन क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं, आपको तीनों का आंसर देना है। और अगर चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर पुराने हो शेयर भी कर दिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें और खुश रहें।